हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि एक और भैया टेस्टिंग का प्रकार मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं जिसका नाम है भैया Load Testing। जैसा नाम है ठीक वैसा ही काम है, और उसके काम के बारे में यहां कुछ पॉइंटर्स मैंने मेंशन किए जिनको बड़े डिटेल में आसान शब्दों में रिलेटेबल एग्जांपल के साथ आप तक मैं पहुंचाने वाला हूं। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को अंतिम सेकंड तक देखें ताकि भैया ये चीज क्लियर हो जाए कि आखिरकार ये Load Testing क्या होता है। और अगर क्लियर हो जाए तो भैया वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने प्यारे से चैनल 5 Minutes Engineering को जरूर सब्सक्राइब करना। और जल्दी से हम शुरू करते हैं समझना Load Testing क्या प्रकार है भैया, ये क्या बवाल है, ये क्या चीज है। देखा जाए तो Load Testing kind of performance testing ही है जो हमने इससे पहले देखा हुआ है। कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस टेस्टिंग के अंडर ही आप Load Testing को काउंट कर सकते हो, क्योंकि यहां पे हम बात कर रहे हैं परफॉर्मेंस की under real life load condition. हम यहां ये चेक कर रहे हैं कि आपका जो भी सिस्टम सॉफ्टवेयर जो भी भैया आपने प्रोडक्ट बनाया है वो अंडर रियल लाइफ, मैं बात क्या कर रहा हूं, जो रियल लाइफ मतलब आफ्टर लेट से वो मार्केट में चला गया, यूजर के पास चला गया, तो अब उसमें भैया what can be the peak load that can be given, what can be the normal load that can be given, what are the various level of loads that can be provided, real life load conditions उसके सामने रखी जाती हैं और फिर उसका जो परफॉर्मेंस है वो चेक किया जाता है कि भैया अंडर the load कैसा ये परफॉर्म कर रहा है। इसलिए Load Testing कहीं ना कहीं आप परफॉर्मेंस टेस्टिंग का टाइप ही एक जो है समझ सकते हो। उसके बाद बात करते हैं सबसे बड़ा प्रश्न जिसका वो उत्तर देते हैं, क्योंकि अगर आप ये सब कारनामे कर रहे हो, ये सब अगर क्रियाएं कर रहे हो, तो इसका मतलब क्या बनता है, ये किस लिए कर रहे हो, how much load system can handle, ये पता करने के लिए कि भाई इसकी कैपेसिटी कितनी है, इसकी कैपेबिलिटी कितनी है, कि ये कितना लोड जो है वो पीक लोड क्या होगा कि भैया इससे ज्यादा अगर इसे दे दिया गया तो शायद सिस्टम ही डाउन हो जाए, क्रैश हो जाए, या whatever the further reasons, यानी कि एबनॉर्मल बिहेव करना शुरू कर दे। तो वो पर्टिकुलर ब्रेक पॉइंट जो है वो भी आइडेंटिफाई करना होता है और हमें ये भी पता करना होता है कि what is the maximum load. जैसे कि एक सबसे बढ़िया रिलेटेबल एग्जांपल मैं आपको दूं, जैसे आ, आपके घर में वॉशिंग मशीन होगा, ठीक है। अब वॉशिंग मशीन को अगर आप as a product as a example consider करेंगे तो उसमें लिख के आता है कि भैया कितना लोड आप इसे दे सकते हो वन टाइम वॉश में, कितना दे सकते हो, 5 किलो 10 किलो, ये वेरी कर सकता है अलग-अलग मशीन के हिसाब से। लेकिन वो यहां पे एज अ भैया प्रिकॉशन करके नोट दे देते हैं कि भैया इतनी इसकी कैपेसिटी, इतना ही लोड इसमें डालना, इससे ज्यादा डालोगे तो आपका जो मशीन का जो नॉर्मल वर्किंग है वो आपको नहीं देखने को मिलेगा, कहीं ना कहीं कुछ एबनॉर्मेलिटी या जो भी वॉशिंग हो रहा है वो इतने बढ़िया ढंग से नहीं हो पाएगा। एंड that is what, कैसे पता चल रहा है, इस क्वेश्चन का आंसर कैसे मिल रहा है Load Testing को फॉलो करने के बाद। बड़ी सिंपल सी चीज है, यहां पे आइडेंटिफाई किया जाता है कि ये जो आपका रिस्पेक्टिव लोड की कैपेसिटी चलो इतनी आ रही है, चलो मशीन भैया 10 किलो हैंडल कर सकता है एक बार में, चलो ठीक है मान के चलते हैं जस्ट अजम्पशन कि मशीन एक बार में भैया सिर्फ 10 किलो ही हैंडल कर पा रहा है, या फिर आपने जो एप्लीकेशन बनाया वो, अ, at a time late से 10 या 20 लोगों को ही बढ़िया तरीके से जो है सर्व कर पा रहे हैं या फिर रिस्पॉन्स जनरेट कर पा रहे हैं, ठीक है, ऐसा मान के चलते हैं। तो फिर इसका रीजन क्या है? सो हम यहां आइडेंटिफाई करते हैं कि क्या इस कैपेसिटी, इस कैपेबिलिटी के पीछे क्या-क्या आपके रिस्पेक्टिव सिस्टम हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर की लिमिटेशंस एग्जिस्ट करती हैं। मतलब आपके कुछ हार्डवेयर रिसोर्सेज हो गए, नेटवर्क रिसोर्सेज हो गए, सॉफ्टवेयर के आपके डेटाबेस हो गए, एप्लीकेशन सर्वर्स हो गए, वेब सर्वर्स हो गए, तो ये सब मिला मिली जुली जो भगत है, मेमोरी रिक्वायरमेंट हो गई, सीपीयू का जो है भैया आपका प्रोसेसर का जो है एक तरीके से कोई लिमिटेशन है क्या, कि जिस वजह से जो है यहां पे रिस्पेक्टिव लोड कैपेसिटी जो है हमें देखने को मिल रही है, कम हो या ज्यादा हो, whatever it is the reason, वो आफ्टर द एनालिसिस अपन पता कर सकते हैं कि यार इसमें तो टाइम काफी ज्यादा लग रहा है, ये तो नॉर्मली बिहेव नहीं कर रहा है, तो शायद अब यही उसका ब्रेक पॉइंट होना चाहिए कि इससे ज्यादा अगर दोगे तो वो एबनॉर्मल बिहेवियर नेचर की तरफ जाने वाला है। तो ये कुछ चीजें भी हमें यहां पे आइडेंटिफाई करनी होती है। साथ ही साथ to find the number of concurrent user system can handle, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि अगर लेट से आपने एक एप्लीकेशन यहां पे बना दी है तो मुझे बताइए एक बारी में एक ही इंस्टेंस पे कितने सारे यूजर्स कंकरेंटली अपने रिक्वेस्ट जो है वो सिस्टम तक भेज सकते हैं। और, और इतना ही नहीं, यहां पे बात की जा रही है हैंडल की बात की जा रही है, कैन हैंडल. आपने भेज दिया, चलो ठीक है, भेजने को तो बहुत सारे भेज सकते हैं, दस हजार, एक लाख, दस लाख, जितने भेजना चाहो भेज सकते हो, चलो आपने भेज दिया। अब ये आपका सिस्टम जो है, जो सर्वर है, जो डेटाबेस है, जो एप्लीकेशन सर्वर है, क्या वो इन सब रिक्वेस्ट को हैंडल कर पाएगा? हैंडल कर पाएगा मतलब कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा कि आपका रिस्पॉन्स टाइम बहुत ज्यादा लग रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि रिस्पॉन्स टाइम काफी ज्यादा लग रहा है, यानी कि आपका सिस्टम लैग कर रहा है, आपका सिस्टम जो है आर आर डिले एलिमेंट्स को इंट्रोड्यूस कर रहा है, ये सब चीजें चेक की जाती है। आर आर मतलब क्या? रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स, क्लाइंट की तरफ से रिक्वेस्ट भेजना और रिस्पॉन्स को प्राप्त करना, इसके बीच में बहुत सारे ऐसे डिले एलिमेंट्स इंट्रोड्यूस हो सकते हैं नेटवर्क की वजह से, सिस्टम के एंड पे, हार्डवेयर की तरफ से, क्लाइंट की तरफ से, ऐसी बहुत सारी जगह पे जो है आपके डिले एलिमेंट्स इंट्रोड्यूस हो सकते हैं। तो उन्हें भी आइडेंटिफाई करना, उनको भी चेक करना, जिससे कि ये पता लग सके कि भैया कहां तक तुम जो है प्रेशर, एक तरीके से जो लोड रहेगा आपके सिस्टम के ऊपर, वो हैंडल कर सकते हो। ये सिंपल सी बात आपको समझनी है। मैंने एग्जाम्पल के तौर पर ना शुरुआत में जब अपने पास वॉशिंग मशीन आ जाता था तो अपन इतू सा रहता है यार वो है, उसमें फिर अपन कोशिश करते हैं कि यार जितना ठूस ठूस के जितना ज्यादा कपड़े डाल सकते हैं तो डाल देते हैं। तो वो क्या करता है, जब बहुत ज्यादा ही ओवरलोड हो जाता है ना, तो फिर वो एक तरीके से रुक जाता है, वो काम ही नहीं करता, वो एक्टिविटी नहीं करता। कहीं ना कहीं वो आई थिंक डिटेक्ट कर लिया जाता है कि भैया जो आपका ये थ्रेशोल्ड लोड था उसके ऊपर मामला जा चुका है, तो अब भैया कपड़े भी फट सकते हैं <laughs> अगर कुछ भैया ऐसी रिस्पेक्टिव, अ, जो बिहेवियर में अगर एबनॉर्मेलिटी आ जाती है तो नुकसान भी हो सकता है। ये भी एक चीज है। एक लिफ्ट का भी एग्जांपल ले लीजिए, जब भी आप किसी भी लिफ्ट में जाते हैं तो वहां पे लिखा हुआ होता है, वहां पे मेंशन होता है सिक्स पर्सन या फिर सेवन पर्सन या फिर वहां पे दो सौ या दो सौ पचास किलो का लोड ही ये एक्सेप्ट कर सकता है, इससे ज्यादा प्लीज यहां पे एंटर मत करना। ये सारी चीजें मेंशन रहती कि नहीं, तो कहीं ना कहीं भैया ये पता करना पड़ता है, ये पता करना पड़ता है। और फिर यहां पे Load Testing का बहुत ही अहम रोल जो है यहां आपको देखने को मिल जाएगा। सो होपफुली ये सारा जो पार्ट है, ये जो रिलेटेबल एग्जांपल है, इसके जरिए सारा मामला क्लियर हो गया होगा। अगर हो गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, उससे भी ज्यादा जरूरी इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। थैंक्स अ लॉट दोस्तों फॉर वाचिंग दिस वीडियो।